नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल PTV Rajasthan में। मैं हूं आपका दोस्त pranayvijay। आज ब्रज रहस्य नामक हमारे चैनल की लोकप्रिय सीरीज की अगली कड़ी के रूप में मैं आपको कराने वाला हूं गिरिराज जी पर्वत की परिक्रमा। मैं भी पैदल इस परिक्रमा को कर रहा हूं और मैं आपको मेरे साथ हमारे प्राचीन ग्रंथों पुराणों में लिखित संपूर्ण गिरिराज परिक्रमा कराऊंगा। परिक्रमा मार्ग के सभी पौराणिक व ऐतिहासिक महत्व के हर उस स्थल के दर्शन कराऊंगा जिनसे हमारे आराध्य श्री कृष्ण की यादें जुड़ी हुई हैं। साथ में मैं आपको समस्त स्थलों का इतिहास भी बताता चलूंगा। तो भगवान श्री कृष्ण का नाम लेकर और श्री गिरिराज धरण की जय जयकार करते हुए मेरे साथ शुरू कीजिए गिरिराज जी महाराज की असली और संपूर्ण परिक्रमा। दोस्तों, हम इस परिक्रमा की शुरुआत करते हैं दान घाटी से। दान घाटी में हुई भगवान श्री कृष्ण व राधा रानी की ललित लीला को सभी आचार्यों ने अपने अपने तरीके से गाया है। गौड़ीय आचार्यों ने श्री दान केली कौमुदी व श्री दान केली चिंतामणि ग्रंथों में दान घाटी पर हुई ब्रजराज श्री कृष्ण व भानुनंदनी श्री राधा के बीच तीखी नोकझोंक, रार तकरार का मधुर वर्णन किया है। श्री चैतन्य महाप्रभु, श्री हरिराय जी, श्री गोविंद स्वामी जी, श्री कृष्णदास जी, श्री नागरीदास जी, श्री नंददास जी, श्री आशाकरण जी, श्री माधवदास जी, श्री कुंभनदास जी, श्री नारायण स्वामी जी जैसे दिग्गज भक्त कवियों ने दान घाटी के महत्व को लिखा है, गाया है। दरअसल दान घाटी वह स्थल है जहां श्री कृष्ण ने राधा रानी को दूध दही का दान लेने के बहाने रोका था और उनके सामने अपना अनन्य प्रेम प्रकट किया था। यही वह जगह है जहां श्री राधा रानी जी व श्री कृष्ण जी में मीठी नोकझोंक व तकरार हुई थी। श्री राधा जी ने यहाँ श्री कृष्ण पर व्यंग किया और कहा कि कान्हा, तुम को कोई काम धाम नहीं है, निठल्ले फिरते हो, काले कर्म करते हो। ऐसे में श्री कृष्ण ने उन्हें बड़ा मधुर जवाब दिया। वह जवाब सुनिए। यही हमारो राज है, ब्रज मंडल सब ठोर, तुम हमारी कुमुदनी, हम कमल बदन के भौर। देखो राधे, संपूर्ण ब्रजमंडल में हमारा साम्राज्य है और तुम विकसित कुमुदनी हो और हम तुम्हारे भंवरे हैं। यही वह दान का स्थान है जहां कृष्ण दान के ब्याज से ब्रज ललनाओं को रोकते हैं, उन्हें स्पर्श करते हैं। आप मंदिर का दर्शन कीजिए।
और महसूस कीजिए उस ललित लीला की महक को जो श्री कृष्ण ने राधा रानी के साथ यहाँ की थी। यह दान घाटी पर बना श्री गिरिराज जी का मुखारविंद मंदिर है। मंदिर काफी विस्तृत बना हुआ है। प्रातःकाल यहाँ श्री मुखारविंद पर दूध चढ़ाया जाता है। यदि आप अपनी परिक्रमा सुबह शुरू करते हैं तो यहाँ दूध चढ़ाना मत भूलिएगा।
लागे वृंदावननी को आली माने लागे वृंदावननी को आली माने लागे वृंदावननी को। लागे वृंदावननी को आली माने लागे वृंदावननी को आली माने लागे
दान घाटी मंदिर के ठीक सामने से परिक्रमा की शुरुआत की जाती है। यह डामर सड़क है। इस पर लगभग 700-800 मीटर बाद से परिक्रमा का कच्चा रास्ता भी बना हुआ है, जो डामर सड़क के साथ साथ चलता है। मैं श्री कृष्ण का नाम लेकर पैदल परिक्रमा प्रारंभ कर रहा हूँ। आप भी मानसिक रूप से मेरे साथ गिरिराज जी की परिक्रमा कीजिए। भक्तगण सामान्यतः श्री गिरिराज जी महाराज को पांच बार दंडवत प्रणाम करके परिक्रमा प्रारंभ करते हैं। ध्यान रहे, पैदल परिक्रमा नंगे पैर की जाती है। आप देख सकते हैं सीधे हाथ की तरफ श्री गिरिराज जी महाराज का पर्वत है। मेरे साथ आप भी दर्शन करते हुए राधे राधे रटते हुए परिक्रमा करते चलिए। और मेरा विश्वास है आपकी यह मानसिक गिरिराज परिक्रमा वास्तविक परिक्रमा जैसा ही फल देगी। यह देखिए, परिक्रमा मार्ग में कृष्ण भक्तों ने अपनी मनौती पूरी करने के लिए यहाँ ईंटों से सांकेतिक मकान बनाए हुए हैं। सब भक्तों ने अपना स्वयं का मकान पाने की मनौती मांगी है। जैसा मैंने पहले कहा था, 700-800 मीटर डामर सड़क पर चलने के बाद उसके साथ कच्चा रास्ता भी शुरू हो जाता है। आग बरसाते सूरज की वजह से जब डामर सड़क कोयले की तरह जलती है, तब नंगे पैर गिरिराज बाबा की परिक्रमा लगा रहे भक्तों के लिए यह कच्चा मार्ग ही राहत का काम करता है। अब हम प्रवेश कर रहे हैं परम संत श्री गया प्रसाद जी महाराज की समाधि स्थल की ओर।
यहाँ से तलहटी शुरू हो जाती है। इस वातावरण में बड़ी शांति है। इस स्थान पर श्री गिरिराज जी महाराज की पूजा की जाती है। वैसे तो यहाँ की रज के कण कण में भगवान है, पर यहाँ एकांत होने से भक्त श्री गिरिराज जी की पूजा अर्चना बड़ी शांति से कर पाते हैं, उनको अपने समीप पाते हैं। भक्त अपने स्वयं के हाथों से श्री गिरिराज जी का दूध दही से अभिषेक करते हैं, उनको पंचामृत से स्नान कराते हैं, उन्हें भोग लगाते हैं। श्री गिरिराज जी की परम निकटता से सेवा करने के लिए यह स्थल बड़ा उपयोगी है। यह श्री गिरिराज जी की तलहटी है। यहाँ से आप पर्वत रूपी श्री गिरिराज जी महाराज के प्रत्यक्ष व पूर्ण दर्शन कर सकते हैं। बोलिए गिरिराज धरण की जय। हमारी परिक्रमा का अगला पड़ाव आएगा आन्योर गांव। आन्योर गांव दान घाटी मंदिर से तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इंद्र पूजा के विपरीत गिरिराज पूजा यहीं पर की गई थी और बहुत सारे व्यंजनों से गिरिराज जी को ब्रजवासियों ने भोग लगाया था। यहीं पर्वत के ऊपर साक्षात प्रकट होकर एक रूप से समस्त द्रव्यों को उन्होंने ग्रहण किया था और बार-बार और आन और आन कहा, अर्थात और लाओ और लाओ। इसी से इस गांव का नाम आन्योर कहलाया। श्री कृष्ण ने फिर सभी से पूछा कि कभी किसी देव ने प्रत्यक्ष प्रकट होकर दर्शन दिया था? देखो, गिरिराज बाबा बड़े दयालु हैं, वे तुम्हारी समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं। ब्रजवासी भी गोवर्धन पूजा कर अपने आप को धन्य समझने लगे। वहीं गिरिराज पूजा की परंपरा आज भी सारे राष्ट्र में प्रचलित है। अन्नकूट स्थल पर प्राकृतिक रूप से कटोरे आदि के चिन्ह हैं। पास में ही वजनी शिला है, जिसमें उंगली से आघात करने पर बहुत सुंदर स्वर निकलता है। पास में ही गिरिराज जी तलहटी में श्रीनाथ जी का प्राकट्य स्थल है। श्रीनाथ जी के दर्शन बिना चारों धामों का दर्शन सफल नहीं माना जाता और अकेले श्रीनाथ जी के दर्शन मात्र से चारों धामों की यात्रा का फल मिलता है। श्रीनाथ जी का प्रादुर्भाव आन्योर ग्राम निवासी सत्तू पांडे द्वारा हुआ। यही श्रीनाथ जी का प्राकट्य स्थल बना हुआ है। श्रीनाथ जी के दर्शन बिना चारों धामों का दर्शन सफल नहीं माना जाता और अकेले श्रीनाथ जी के दर्शन मात्र से चारों धामों की यात्रा का फल मिलता है। श्रीनाथ जी का प्रादुर्भाव आन्योर ग्राम निवासी सत्तू पांडे द्वारा हुआ।
यहीं पास ही श्री कृष्ण के द्वापर लीला के पांचों उंगलियों के चिन्ह हैं। यहाँ श्री कृष्ण ने दूध दही का भोग लगाकर श्री गिरिराज जी पर अपना हाथ पोंछ दिया था। श्री गिरिराज गोवर्धन पर उनके ये चिन्ह यथावत अंकित हो गए। इसके आगे सिंदूरी शिला है, जिसमें आज भी उंगली रगड़ने से सिंदूर निकलता है। भगवान ने इसी शिला पर अपनी उंगली रगड़कर श्री राधा रानी की मांग भरी थी। इस प्रकार श्री गिरिराज जी के ऊपर द्वापर कालीन लीलाओं के अनेक चिन्ह यहाँ अंकित हैं। यहाँ पर ही संकर्षण कुंड है, जिसका नवीनीकरण हुआ है। यहीं भक्त कवि श्री कुंभन दास जी की समाधि है। पास में गोविंद कुंड है। आपको Govardhan Parikrama मार्ग में अनेक वानर मिलेंगे। गिरिराज पर्वत ही इन वानरों का बसेरा है। आप वानरों को केले खिलाइए, तब तक मैं आपको श्री गिरिराज जी की उत्पत्ति की कहानी बताता हूँ। गर्ग संहिता के अनुसार एक समय मुनि पुलस्त्य अनेक तीर्थ यात्रा कर रहे थे। तब उन्होंने द्रोणाचल के पुत्र गोवर्धन को देखा। गोवर्धन पर्वत पर शांति का वास था। उसके दिव्य सौंदर्य से आकर्षित होकर मुनि पुलस्त्य ने द्रोणाचल पर्वत से उनका पुत्र गोवर्धन मांग लिया और मुनि पुलस्त्य के शाप के डर से अपना पुत्र गोवर्धन उन्हें दे दिया गया। तब गोवर्धन ने कहा कि हे मुनि, मेरा शरीर आठ योजन लंबा, दो योजन ऊंचा व पांच योजन चौड़ा है। आप मुझ जैसे विशाल पर्वत को किस प्रकार लेकर चलोगे? तब मुनि पुलस्त्य ने उनको अपने हाथ पर बैठकर चलने को कहा। इस पर गिरिराज जी ने यह शर्त रखी कि आप मुझे जहां भी रख दोगे दोबारा उठा नहीं सकोगे। तो मुनि ने भी प्रतिज्ञा की कि मैं आपको रास्ते में कहीं नहीं रखूंगा, अपने हाथ से नहीं उतारूंगा। इस प्रकार मुनि पुलस्त्य गोवर्धन को लेकर चल दिए। चलते चलते ब्रजमंडल में जब पहुंचे तो गोवर्धन पर्वत को स्मरण आया कि यह ब्रज है, यहाँ हमारे स्वामी श्री कृष्ण प्राणेश्वरी श्री राधा सहित अवतीर्ण होकर ग्वाल बाल गोपीजन आदि के साथ अनेक लीलाएं करेंगे, अतः मुझे यहाँ से अन्यत्र नहीं जाना चाहिए। ऐसा मन विचार करके गोवर्धन ने अपना भार बहुत अधिक कर दिया। इससे मुनि थक गए और उन्हें अपनी शर्त याद नहीं रही। उन्होंने गोवर्धन को ब्रजमंडल पर रख दिया और लघु शंका करने चले गए। फिर स्नान किया और गोवर्धन को उठाने लगे, पर ये क्या, इसके बाद तो गोवर्धन ने हिलना डुलना भी बंद कर दिया। मुनि पुलस्त्य ने गोवर्धन से कहा, अब उठो। मुनि दोनों हाथों से गोवर्धन को उठाने लगे पर उठा न पाए। मुनि पुलस्त्य गोवर्धन से बोले, हे गिरिश्रेष्ठ, चलो, अधिक भार मत बढ़ाओ, मैं जान गया हूं तुम रूठे हुए हो, शीघ्र बताओ तुम्हारा अभिप्राय क्या है। इस पर गोवर्धन बोले, हे मुने, इसमें मेरा कोई दोष नहीं है, आपने ही मुझे यहाँ स्थापित किया है, अब मैं अपनी प्रतिज्ञा अनुसार यहाँ से नहीं उठूंगा। यह सुनकर मुनि क्रोधित हुए और उन्होंने शाप दे दिया कि तू बड़ा ढीठ है, तूने मेरा मनोरथ पूरा नहीं किया, अब तू प्रतिदिन तिल तिल क्षण होता चला जा।
इसके बाद से ही माना जाता है कि गोवर्धन पर्वत हर रोज तिल तिल करके कम हो रहे हैं। तो ये थी गोवर्धन जी की उत्पत्ति की कहानी। आपने गोवर्धन जी की तलहटी में वानर क्रीड़ा का आनंद ले लिया हो तो अब आगे चलते हैं। आगे पूंछरी गांव आएगा। श्री गिरिराज जी की सीमा का यह गांव राजस्थान राज्य में आता है। परिक्रमा वहां से पश्चिम में घूम जाती है। पास ही अप्सरा कुंड व नवल कुंड है। परम सुंदरीय रमणीय अप्सराओं ने यहाँ नृत्य किया, जिससे इस सरोवर का नाम अप्सरा कुंड पड़ गया तथा इसी के समीप, जिसे पूर्व में पूंछरी के निकट होने से पूंछ कुंड के नाम से जाना जाता था, किंतु भरतपुर की महारानी नवल के द्वारा इसे नवल कुंड की संज्ञा दी गई। वैसे नित्य नवल नंद नंदन का कुंड होने से यह नवल कुंड है। दोनों सरोवरों के पास सघन कुंजों व कदम वृक्षों से आच्छादित रास स्थली है। इन्हीं सरोवरों के निकट अप्सरा विहारी मंदिर, कुंडेश्वर महादेव मंदिर व राघव पंडित की गुफा है, जिसमें वे भजनिष्ठ हुए थे। इसके पश्चात सिद्ध संत पंडित रामकृष्ण दास बाबा ने भी यहाँ भजन किया था। हम आपको इन सभी जगह के दर्शन कराएंगे, लेकिन उससे पहले चलते हैं पूंछरी गांव में पूंछरी का लोटा पर। गर्ग संहिता के अनुसार श्री गिरिराज जी के सभी तीर्थों का नामकरण किया गया, तब यह पर्वत जी का एक छोर होने की वजह से इन्हें पूंछ का नाम दिया गया, इसीलिए इनका नाम पूंछरी पड़ गया। किंतु ब्रजवासियों का इसके बारे में अपना मत है। ब्रजवासियों के अनुसार मयूराकार गिरिराज जी की पूंछ के रूप में इसे मानते हैं, इसी कारण गांव का नाम पूंछरी है। गिरिराज जी के दक्षिण छोर पर पूंछरी का लोठा मंदिर है। इसमें उनका लंबा सिंदूर चर्चित विग्रह दर्शनीय है। श्री कृष्ण जब द्वारिका जाने लगे तब उन्होंने अपने प्रिय मित्र लोठा को भी चलने को कहा। लोठा ने कहा कि मैं ब्रज की रज को छोड़कर अन्यत्र कहीं नहीं जाऊंगा, किंतु तुम्हारे बिना अन्न जल भी ग्रहण नहीं करूंगा। तब श्री कृष्ण बोले, यदि मैं लौटकर ना आऊं तब भी तुम बिना अन्न जल के, बिना प्राण त्यागे यहाँ रहोगे। और यहीं तब से पूंछरी का लोटा में लोठा बाबा तपस्यारत हैं, ऐसा माना जाता है। दर्शन कर लीजिए श्री कृष्ण के परम मित्र लोठा बाबा के, जिनके बारे में मान्यता है कि वे आज भी बिना अन्न जल ग्रहण किए अपने बाल सखा श्री कृष्ण की प्रतीक्षा कर रहे हैं।
यहाँ से थोड़ा आगे चलने पर तलहटी में इंद्र मान मर्दन स्थान है। यहाँ पर इंद्र का गरूर तोड़ा था भगवान श्री कृष्ण ने और इसी स्थान पर इंद्र भगवान श्री कृष्ण की शरण में आए थे। हमने लगभग सात किलोमीटर की परिक्रमा पैदल पूरी कर ली है। अब हमारा अगला पड़ाव है जतीपुरा, जहाँ पर गिरिराज जी का शानदार मनमोहक विग्रह मौजूद है। जतीपुरा पुष्टि मार्गीय वैष्णवों की सिद्ध स्थली है। उनकी यहाँ बड़ी मान्यता है। पुष्टि मार्गीय वैष्णव जतीपुरा से ही अपनी गिरिराज जी की परिक्रमा शुरू करते हैं और उनकी परिक्रमा इसी जगह पर खत्म होती है। जतीपुरा की तलहटी पर लुक लुक दाऊ जी का मंदिर है। यहीं एरावत शिला है, जिस पर एरावत हाथी के पांव का चिन्ह अंकित है। यहीं एरावत कुंड भी है, जहां इंद्र के आदेश से एरावत हाथी ने अपनी सूंड में आकाश गंगा का जल श्री कृष्ण के अभिषेक के लिए लिया था। पास में ही पर्वत पर हाथी के पांव का चिन्ह भी है। दाऊ जी के मंदिर के उत्तर की ओर सुरभि कुंड के दर्शन हैं, जहां सुरभि गाय ने अपने दूध से श्री कृष्ण अभिषेक किया था। उस अभिषेक के दुग्ध से ही यहाँ कुंड बना है। यहीं अष्टछाप कवि श्री परमानंद दास जी ने विग्रह संवरण किया था। यहाँ से चलकर अब हम पहुंच गए हैं हरजी कुंड पर। हरजी कुंड एक बड़ा पवित्र कुंड है जो जतीपुरा गांव के ठीक पहले मुख्य परिक्रमा मार्ग पर स्थित है। हरजी कुंड के पवित्र स्नान और पवित्र ध्यान के बाद हम पहुंच गए हैं जतीपुरा गांव में। जतीपुरा पुष्टि मार्गी वैष्णवों की सिद्ध स्थली है। यहाँ उनकी बड़ी मान्यता है। यह जतीपुरा गांव है। मुख्य परिक्रमा मार्ग से थोड़ा भीतर गिरिराज जी का मुखारबिंद है जतीपुरा में। यहाँ जाने के लिए हमें संकरी गलियों से होकर गुजरना पड़ता है। इन गलियों में छोटी-छोटी दुकानें हैं, जिन पर भगवान श्री कृष्ण के श्रृंगार, भोग व उनसे संबंधित पूजा की सामग्री मिलती है।
आप जब इस गली से गुजरें तो यहाँ की लस्सी पीना मत भूलिएगा, साथ ही मोटी स्वादिष्ट जलेबी का भी आनंद लीजिएगा। यह मनमोहक गली हमें सीधा गिरिराज जी के मुखारविंद पर लेकर जाएगी। यहाँ से थोड़ी सी ही दूर मुखारविंद है। यह मुखारविंद है श्री गिरिराज जी महाराज का। आप यहाँ दूध चढ़ाइए, भोग चढ़ाइए, वस्त्र चढ़ाइए और आनंद लीजिए, श्री गिरिराज जी के दर्शन कीजिए। जिस समय मैं यहाँ पहुँचा हूँ तो यहाँ किसी भक्त द्वारा श्री गिरिराज जी महाराज की पूजा की जा रही है, इसलिए बाकी लोगों को दूध चढ़ाने के लिए इंतजार करना पड़ रहा है। पर कोई बात नहीं, इसी बहाने श्री जी के दरबार में ज़्यादा से ज़्यादा समय गुजारने का सौभाग्य मिल रहा है। जब तक यह पूजा संपन्न होती है, मैं आपको मंदिर के बाकी स्थानों के दर्शन करा देता हूँ। मुखारबिंद के ठीक सामने महाप्रभु जी की बैठक है, आप यहाँ इनके दर्शन कीजिए। लीजिए, श्री गिरिराज जी महाराज की पूजा पूर्ण हो गई। अब हम यहाँ पर आसानी से दूध चढ़ा सकते हैं। आप भी मानसिक रूप से मेरे साथ श्री गिरिराज जी के मुखारविंद पर दूध चढ़ाइए। यह गिरिराज जी का मुखारविंद है। मेरे साथ बोलिए, गिरिराज धरण की जय। राधे राधे। यहाँ से थोड़ा आगे श्री कृष्ण के बड़े भाई दाऊ जी महाराज का छोटा सा मंदिर है, जिसके तुरंत बाद दंडवती शिला का मंदिर है। दंडवती शिला की यह मान्यता है कि यहाँ सात बार परिक्रमा की जाए तो एक गिरिराज जी की परिक्रमा मानी जाती है। दंडवती शिला के पास में ही श्रीनाथ जी का मंदिर है। कहा जाता है कि यहाँ श्रीनाथ जी रोज रात्रि विश्राम के लिए आते हैं। यह सीढ़ियां श्रीनाथ जी मंदिर को जाती हैं, जो गिरिराज जी के ऊपर स्थित है। यह श्रीनाथ जी का मंदिर है।
इसके पश्चात हम अपनी परिक्रमा वापस शुरू करते हैं। परिक्रमा मार्ग पर फिर पैदल चलते हैं। आप भी मेरे साथ मानसिक रूप से साथ साथ चलिए और बोलते चलिए, गिरिराज धरण की जय। हम जतीपुरा से तलहटी मार्ग में चल रहे हैं। यहाँ श्री गिरिराज बाबा के बड़े निकटतम दर्शन हैं। आप भी श्री गिरिराज जी के दर्शन कीजिए और अपने सभी संकटों को दूर भगाइए। वैष्णव वार्ता में लिखा है कि जो जीव गोवर्धन आता है उसे कृष्ण अवश्य मिलते हैं। इसलिए आप भी आज संकल्प लीजिए कि एक बार गोवर्धन अवश्य आएंगे और श्री गिरिराज जी की परिक्रमा जरूर लगाएंगे। श्री गिरिराज जी की परिक्रमा कुल 22 किलोमीटर की है। भक्त अपनी श्रद्धा अनुसार इस परिक्रमा को पैदल, रिक्शे से, कार में या अन्य साधन से लगाते हैं। कुछ भक्त पूरी परिक्रमा दंडोती से पूर्ण करते हैं। परिक्रमा पैदल समान गति से लगाई जाए तो 5 से 6 घंटे में पूर्ण हो जाती है और रिक्शे से, गाड़ी से 1 घंटे में। दंडोती लगाकर परिक्रमा की जाए तो लगभग 7 से 15 दिन लगते हैं। गिरिराज जी की परिक्रमा दो भागों में बटी हुई है, बड़ी परिक्रमा और छोटी परिक्रमा। बड़ी परिक्रमा 12 किलोमीटर की है, जबकि छोटी परिक्रमा 10 किलोमीटर की है। हम अभी बड़ी परिक्रमा पर हैं और लगभग 10 किलोमीटर की परिक्रमा पूर्ण कर चुके हैं। अब इस परिक्रमा में हमारे लिए केवल 2 किलोमीटर बचे हैं, जो जल्दी ही पूरे हो जाएंगे। हम वापस मुख्य परिक्रमा मार्ग से हमारी परिक्रमा पूर्ण कर रहे हैं। यह हमारा सौभाग्य है कि इस परिक्रमा में हमें श्री गोवर्धन जी में विचरण करने वाले अधिकांश जीव जंतुओं के दर्शन हुए। हमने पहले वानरों की लीला देखी और यह देखिए नील गाय, जो श्री गिरिराज जी के वनों में स्वच्छंद विचरण कर रही है। यहाँ हजारों की संख्या में नील गाय है। यदि आपको परिक्रमा के दौरान नील गाय के दर्शन हो तो वह बड़े शुभ माने जाते हैं। और इसी के साथ हम इस बड़ी परिक्रमा के अंतिम चरण तक पहुंच गए हैं। यहाँ यह परिक्रमा समाप्त हो जाती है। आप भी मानसिक रूप से श्री गिरिराज जी को दंडवत प्रणाम कीजिए। इसके बाद हम छोटी परिक्रमा यानी राधा कुंड की परिक्रमा प्रारंभ करेंगे।
यह बड़ी परिक्रमा हमने दान घाटी से शुरू की थी और ये दान घाटी पर ही खत्म हो जाती है। इसके ठीक सामने छोटी परिक्रमा राधा कुंड की परिक्रमा शुरू होती है। यह भी दान घाटी से शुरू होती है और ये समाप्त भी दान घाटी पर ही होगी। हम छोटी परिक्रमा की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इस परिक्रमा में एक किलोमीटर चलने के बाद चूतर टेका आता है, जहां पर कुछ समय विश्राम किया जाता है। उसके बाद उद्धव कुंड आता है। हम आपको उद्धव कुंड की कहानी सुनाते हैं। उद्धव जी बड़े ज्ञानी व्यक्ति थे। कुसुम सरोवर तक का स्थल उद्धव जी का स्थल कहा जाता है। कुसुम सरोवर के इस पार और उस पार दोनों ओर उद्धव जी का मंदिर है। समीप ही उद्धव कुंड है। उद्धव जी जो बड़े ज्ञानी थे, उनको अपना समस्त ज्ञान अनपढ़ गोपियों के आगे फीका लगा और उनके ज्ञान का दिव्य अंबर फूट कर गूदड़ी बन गया। यहाँ आपको बता दें, वृंदावन में ज्ञान गूदड़ी विख्यात है। एक दिन के लिए ब्रज में आए उद्धव जी यहाँ कृष्ण के प्यार में इतनी सुधबुध खो बैठे कि छह माह कब बीत गए उन्हें पता ही नहीं चला। उद्धव जी का सारा ज्ञान यहाँ दूध बेचने वाली गोपियों से हार गया था। दर्शन कर लीजिए, यह उद्धव कुंड है। यह उद्धव कुंड है। यहाँ पर उद्धव जी का मंदिर भी बना हुआ है। पास में ही एक गौशाला बनी हुई है। उद्धव कुंड के पश्चात हम राधा कुंड पहुंचेंगे। माना जाता है कि राधा कुंड के इस ब्रजधाम में अवतरण से श्री गिरिराज जी की महिमा अलौकिक हो गई। वस्तुतः श्री राधा कुंड और श्री राधा में कोई फर्क नहीं है। कार्तिक महात्म्य में लिखा है कि श्री कृष्ण को जितना प्रिय राधा जी हैं, उतना ही प्रिय राधा कुंड है, क्योंकि दोनों अभिन्न हैं। अब मैं आपको राधा कुंड की जबरदस्त कहानी सुनाने वाला हूं। कभी ब्रजमंडल में वृष का भेष धारण किए अरिष्ट नामक असुर रहता था, इसलिए पहले इस क्षेत्र का नाम अरिष्टवन था। एक बार अरिष्टासुर के आतंक से जब ब्रजवासीगण भयभीत हुए तो उनको भयमुक्त करने के लिए वृष रूप अरिष्टासुर का श्री कृष्ण ने प्राणांत कर डाला। किंतु इस संहार से ब्रजवासी प्रसन्न नहीं हुए। कारण था कि असुर गोवंश की आकृति में था, सांड के रूप में था। अतः गोभक्त ब्रजवासियों ने श्री कृष्ण का परित्याग कर दिया। श्री कृष्ण ने ब्रजवासियों से पूछा कि इसका प्रायश्चित क्या है, तो गोपियां बोली, यदि तुम सभी तीर्थ स्थानों का स्नान करो तो इससे पवित्रीकरण संभव है। इस पर श्री कृष्ण बोले, यदि मैं सब तीर्थों का स्नान करके भी आ जाऊंगा तो तुम लोगों को विश्वास नहीं होगा। इससे अच्छा है मैं सभी तीर्थों का आह्वान करके उन्हें तुम्हारे समक्ष ही प्रकट करके उसमें स्नान कर लूं। इस पर श्री ठाकुर जी ने भूमि पर अपनी एड़ी से प्रहार किया और समस्त तीर्थों को आहूत किया। समर तीर्थ वहां आए और उन्होंने श्री कृष्ण को पवित्र किया।
सभी तीर्थों के जल में स्नान करने के पश्चात श्री कृष्ण गोपियों से बोले कि आप लोग भी इन तीर्थों का दर्शन कर लो। इस पर गोपियों ने कहा, हमें तो कोई तीर्थ दिखाई नहीं दे रहा। श्री कृष्ण ने सभी तीर्थों से निवेदन किया कि आप अपना परिचय गोपियों को दें। सो सभी तीर्थ अपना अपना परिचय गोपियों को देने लगे। मैं लवण सागर हूँ, मैं क्षीर सागर हूँ, मैं सोन नदी हूँ, मैं ताम्रपर्णी नदी हूँ, मैं पुष्कर तीर्थ हूँ, मैं सरस्वती नदी हूँ, मैं गोदावरी हूँ, मैं यमुना नदी हूँ, मैं अयोध्या से सरयू नदी हूँ, मैं प्रयाग की संगम स्थली हूँ, मैं रेवा नदी हूँ। आओ हमारे निर्मल जल में स्नान करके पवित्र हो जाओ। गोपियों ने कहा कि हमें सब तीर्थ दिख गए हैं, अब तुम इसमें स्नान करो। तब उन सभी तीर्थों के एकत्रित जल में श्री कृष्ण ने स्नान किया और बोले, देखो अब तो मैं पवित्र हो गया हूँ। फिर गर्वान्वित होकर बोले, देखो मैंने ऐसे सरोवर का निर्माण किया है जिसमें समस्त तीर्थ मैंने प्रविष्ट कराए हैं। मैंने असुर को मारा, उससे गोहत्यारा तुमने मुझे कहा, किंतु वो तो असुर वंश का था। असुर का पक्ष लेने से तुम्हें भी पाप लग गया है, इसलिए तुम भी प्रायश्चित कर लो और इस पवित्र जल में स्नान कर लो। श्री कृष्ण की यह बात गोपियों ने श्री जी को बताई तो राधा रानी यह बोली कि जिस कुंड में नहाकर गोहत्या का पाप श्री कृष्ण ने दूर किया है, उस कुंड में गोपियां और हम नहीं नहाएंगे। और श्री जी ने गोपियों की सहायता से दो घड़ी में ही वहां पर एक दिव्य कुंड का निर्माण कर दिया, जिसे राधा कुंड कहा जाता है। राधा कुंड को श्री जी ने मानसी गंगा के जल से भर दिया और वो श्री कृष्ण से बोली कि तुमने अपने कुंड में गोहत्या का पाप धोया है, उस पाप से तुम्हारा कुंड दूषित है। मैं अपने कुंड को दूषित नहीं होने दूंगी। मैं अपने इस कुंड को मानसी गंगा के पवित्र जल से परिपूर्ण करके इसकी कीर्ति को अद्वितीय बना दूंगी। यह सुनकर और श्री कृष्ण का संकेत पाकर कुंड के सभी तीर्थ स्थल प्रकटे और श्री जी से करबद्ध नतमस्तक होकर प्रणाम किया और अश्रुओं से झरझर आंसुओं से बोले कि हे महाशक्ति, सब शास्त्रों के ज्ञाता होने पर भी जो आपकी महिमा नहीं जानते, न ब्रह्मा न शिव न लक्ष्मी, आपके यथार्थ जानने वाले तो एकमात्र श्री कृष्ण हैं। उन्हीं के एड़ी के प्रहार से उत्पन्न हम हुए हैं और इस कुंड में हमने शरण ली है। किंतु यदि आपकी कृपा दृष्टि प्राप्त हो जाए तो हमारी आशा की कलियां खिल जाएंगी। आप हमें अपने कुंड में प्रविष्ट होने की आज्ञा दें तो हमारा जीवन सफल हो जाएगा। इसके पश्चात श्री जी ने उन समस्त तीर्थों को अपने कुंड में प्रविष्ट होने की आज्ञा दे दी।
अब श्री कृष्ण बोले, हे राधे, मेरे कुंड में तो स्नान कर मैंने गो हत्या रूपी पाप का प्रायश्चित किया है, इसलिए इसमें तो आपके कुंड के आगे कोई भी स्नान नहीं करेगा और ये उपेक्षित ही रह जाएगा। इस पर श्री जी करुणामयी है, वह बोली, चिंता मत करो, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। और कहकर उन्होंने एक कंकर की चोट से दोनों कुंडों को एक कर दिया। तो ये लीला है राधा और श्याम कुंड की। श्री कृष्ण बोले, हे प्रियतमे, तुम्हारा यह कुंड इस संसार में मेरे कुंड से भी अधिक महिमामय है और वही राधा कुंड है जो गिरिराज जी की कीर्ति को बनाने में सहायक बना हुआ है। राधा कुंड के पश्चात में कुसुम सरोवर आता है। यह वह स्थल है जहां श्री कृष्ण ने राधा जी की वेणी गूंथी थी। शास्त्रों में कुसुम सरोवर का दूसरा नाम पुष्पवन भी मिलता है। यहाँ श्री कृष्ण ने राधा रानी को पुष्पों से सज्जित किया था। अनेक ग्रंथों में इसके उल्लेख हैं। ये बड़ा मनोहारी बना हुआ है। कुसुम सरोवर के पश्चात परिक्रमा मार्ग पर मानसी गंगा आती है। मानसी गंगा में भक्त स्नान करके अपने सभी पापों से मुक्त हो जाता है। मानसी गंगा साक्षात गंगा मानी जाती है। श्री कृष्ण ने पाप नाशिनी मानसी गंगा को प्रकट किया था। गर्ग संहिता अनुसार यह श्री गोवर्धन के युगल नयन है। मानसी गंगा के पावन पर्वों में आषाढ़ पूर्णिमा के दिन को बड़ा महत्व है। यह दिवस गुरु पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। मानसी गंगा पर अनेक विख्यात संतों ने तपस्या की। यही महान भोज सखा के अवतार नंददास जी की प्रेरणा स्थली है। यहाँ उन्होंने अनेक प्रख्यात रचनाएं लिखी। विक्रम संवत सो सोलह सौ चालीस को उन्होंने अपना शरीर यहीं पर त्यागा। मानसी गंगा के पूर्व दक्षिण कोने पर श्री वल्लभ घाट है। यही वह स्थल है जहां श्रीमद् वल्लभाचार्य और श्री महाप्रभु चैतन्य देव जी की भेंट हुई थी। मानसी गंगा के निकट कई दर्शनीय स्थल हैं। मानसी गंगा आने के पश्चात श्री गिरिराज जी महाराज की 22 किलोमीटर की परिक्रमा समाप्त हो जाती है। आप यहाँ मानसिक रूप से श्री गिरिराज जी महाराज को प्रणाम करिए, फिर मैं आपको मानसी गंगा मंदिर लेकर चलता हूँ। आइए मानसी गंगा मंदिर चलते हैं। हम मानसी गंगा मंदिर में प्रविष्ट कर रहे हैं। ये वहाँ का मुख्य द्वार है जो परिक्रमा मार्ग से आता है। यह मंदिर जाने का रास्ता है। आप मंदिर में अंदर जाइए और दर्शन कीजिए। मैं आपको यहाँ के जो स्थल हैं, यहाँ जो निकटतम स्थल हैं, उनका परिचय कराता हूँ। मानसी गंगा के पूर्व में श्री गिरिराज मुकुट मुखारविंद है। प्राचीन श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर है। श्री किशोर श्याम का मंदिर है। श्री गिरिराज मंदिर है। श्रीमन महाप्रभु जी की बैठक है। श्री राधा कृष्ण मंदिर है।
मानसी गंगा के पश्चिम में श्री गिरिराज जी महाराज साक्षी गोपाल का मंदिर है, श्री विश्वकर्मा और श्री राधा कृष्ण मंदिर है। मानसी गंगा की उत्तर दिशा में श्री राधा वल्लभ, श्री नरसिंह जी, श्री श्याम सुंदर, श्री बिहारी जी, श्री लक्ष्मी नारायण जी, श्री नाथ जी, श्री नंद बाबा मंदिर, श्री राधा रमन जी नूतन मंदिर, श्री अद्वैत दास बाबा की भजन कुटी, श्री राधा गोविंद जी भगवन स्थल, श्री चकलेश्वर महादेव, श्री महाप्रभु मंदिर, श्री रासकुंड झूलन क्रीड़ा स्थल व सिद्ध हनुमान मंदिर है। मानसी गंगा के दक्षिण में श्री हरिदेव मंदिर, श्री ब्रह्मकुंड मंदिर, श्री मनसा देवी मंदिर, श्री गोरे दाऊजी मंदिर, श्री गंधर्वेश्वर महादेव मंदिर, श्री यमुना मोहन, श्री बिहारी जी का मंदिर है। आप मुखारविंद के दर्शन कीजिए।
राधा राधा नाम जे। सपने हूँ मेले। ताको मोहन लाड़िलो रीझ अपनो पौधे। सब द्वारन को छोड़ के आयो तेरे द्वार। आयो री तेरे द्वार। अरी भानु की लाडली तू मेरी ओर निहार।
अरे भानु की लाडली, तू मेरी ओर निहार। अब मेरी कौन तो सुनेगो राधा रानी बिन। हाँ।
जय श्री कृष्ण दोस्तों। दोस्तों, मैंने अपने मन, क्रम और वचन से अपनी पूर्ण सामर्थ्य के साथ यह परिक्रमा पैदल पूर्ण की है और आपको मेरे ज्ञान के अनुसार समस्त स्थलों की महिमा और महत्व से अवगत कराया है। किंतु श्री गिरिराज जी की महिमा को मैं शब्दों में कैसे बांध सकता हूँ? फिर भी मैंने अल्प ज्ञान से यह प्रयास किया है। यात्रा में अनेकानेक तीर्थ हैं जिनका समय सीमा की वजह से मैं उल्लेख नहीं कर पाया हूँ। ऐसा हो सकता है तो मैं उन समस्त तीर्थों से क्षमा प्रार्थी हूँ। वर्तनी की अशुद्धि के कारण कोई उच्चारण की भूल हुई हो तो मैं उसके लिए भी क्षमा प्रार्थी हूँ। दोस्तों, मानसी गंगा मंदिर के पश्चात परिक्रमा समाप्त तो हो जाती है, किंतु इसे तब तक पूर्ण नहीं माना जाएगा जब तक हम वापस उस जगह पर नहीं पहुंच जाते जहां से हमने इस परिक्रमा को प्रारंभ किया था। इसलिए यहाँ से दान घाटी मुखारबिंद तक पैदल चलते हैं, जहाँ मेरी तो पैदल और आपकी यह मानसिक रूप से परिक्रमा पूर्ण हो जाएगी। मेरा आपसे निवेदन है कि एक बार पैदल परिक्रमा लगाने श्री गिरिराज जरूर आएं। यह 22 किलोमीटर की परिक्रमा आपके समस्त दुखों को समाप्त कर देगी। ऐसा मेरा मानना ही नहीं है, असंख्य लोगों का ऐसा विश्वास है। मैंने अपनी पूर्ण सामर्थ्य के साथ श्री गिरिराज जी की 22 किलोमीटर की पैदल परिक्रमा करके आपके लिए यह वीडियो बनाया है। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर जरूर करें, जिससे आपको पुण्य लाभ मिलेगा और जो लोग इसको देखेंगे उन्हें भी पुण्य प्राप्त होगा। और मेरा मानना है आपकी यह मानसिक श्री गिरिराज जी की यात्रा आपको वास्तविक यात्रा जैसा ही फल देगी। तो मित्रों, मैं अब आपसे विदा लेता हूं। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ आपके अपने YouTube channel PTV Rajasthan को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हम आपके लिए रोजाना इस चैनल पर लेकर आते हैं एक से बढ़कर एक शानदार वीडियो और ब्रज रहस्य की हमारी सीरीज में आपको हम दिखाते हैं ब्रज का एक एक रहस्य। मैं हूं आपका दोस्त प्रणय विजय और आप देख रहे हैं PTV Rajasthan.
मित्रों, अब मैं दान घाटी मंदिर पहुंच गया हूं। यहाँ हमारी परिक्रमा पूर्ण हो जाती है। मेरे साथ आप भी बोलिए श्री गिरिराज जी महाराज की जय। जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, राधे राधे।